नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे fly Press के बारे में। यह एक हैंड ऑपरेटेड प्रेस है, इसलिए इसको हैंड प्रेस के नाम से भी जाना जाता है और इसका दूसरा नाम है बाल प्रेस। ये एक single side fly press है क्योंकि इसमें जो फ्रेम होता है वो एक ही साइड पर होता है। अब बात करते हैं fly Press का इस्तेमाल क्यों किया जाता है और कहाँ किया जाता है। fly Press का प्रयोग हम करते हैं जब हमें एक ही शेप के, एक ही आकार के कंपोनेंट के बहुत सारी प्रोडक्शन करनी होती है। कह सकते हैं कि एक ही कंपोनेंट की मास प्रोडक्शन करनी होती है, तब हम fly Press का इस्तेमाल करते हैं। fly Press को अगर हम बात करें टेलीफोन इंडस्ट्री में, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में, इलेक्ट्रिकल गुड्स मैन्युफैक्चरिंग में इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं जो fly Press है उसमें कौन-कौन से पार्ट होते हैं। अगर आप इस डायग्राम को देखते हैं तो यहाँ पर आप अगर देखेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे कि इसमें ये वाला जो पोर्शन है जिसे हम फ्रेम कहते हैं, क्योंकि इसका जो पूरा सेटअप है वो फ्रेम पर ही टिका हुआ है। फ्रेम का ये नीचे बेस है, एक प्रकार से ये सपोर्ट प्रोवाइड करता है सभी कंपोनेंट्स को। और इसका जो ये अपर पोर्शन है यहाँ पर इसमें नट बना होता है। इसमें एक नट में क्या है कि थ्रू आउट होल है और उसमें इंटरनल थ्रेड बने होते हैं। और फ्रेम का जो मिडल पोर्शन है यहाँ पर गाइड बने होते हैं। इस गाइड में जो रैम है वो स्लाइड करता है वर्टिकली। और उसके बाद यहाँ पर ये इसका वर्टिकल स्क्रू है जिसके ऊपर एक्सटर्नल थ्रेड बने हुए हैं, वर्टिकल स्क्रू। और इसके बाद अगर हम बात करें, ये जो वर्टिकल स्क्रू है इसका जो टॉप एंड है यहाँ पर इसके साथ एक आर्म अटैच की जाती है। और इस आर्म के दोनों एंड्स पर अगर हम देखें बॉल्स लगी हुई हैं। बॉल की जगह पर वेट भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो यहाँ पर बॉल आपको नज़र आ रही हैं जो कास्ट आयरन की बनी होती हैं। तो यहाँ पर बॉल्स का इस्तेमाल करते हैं, यही कारण है कि इसको बॉल प्रेस के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद यहाँ पर इस आर्म के इस साइड पर एक हैंडल लगा होता है। इस हैंडल की मदद से इस आर्म को रोटेट किया जाता है, घुमाया जाता है। उसके बाद इस वर्टिकल स्क्रू के इस एंड पर यहाँ पर रैम लगी होती है और इस रैम के बॉटम में यहाँ पर पंच लगा होता है। और रैम और जो पंच हैं वो वर्टिकली रेसिप्रोकेट करते हैं अप एंड डाउन आवश्यकता के अनुसार। उसके बाद अगर हम देखें यहाँ बेस पर, यहाँ पर टी स्लॉट बना होता है। इस टी स्लॉट का मेन कार्य होता है जब हम इस बेस के ऊपर यहाँ पर डाई को फिक्स करते हैं तो टी स्लॉट की मदद ली जाती है। डाई को हम बोल्ट की मदद से इस पर फिक्स कर सकते हैं। तो ये इसके मेन पार्ट हैं। अब बात करते हैं कि ये जो fly Press है इसमें जो वर्किंग है वो किस प्रकार से होती है।
जिस सीट मेटल को हमें शेप प्रदान करनी है या आकार प्रदान करना है उसे हम डाई के ऊपर रखेंगे और डाई के ऊपर रखने के बाद इस हैंडल को बड़ी तेजी के साथ घुमाया जाएगा, एक क्विक रोटेशन इसको दी जाएगी। तो और ये जो आर्म के ऊपर ये जो बाल्स लगी हैं कास्ट आयरन की, जब हम हैंडल की मदद से रोटेट करेंगे इस वर्टिकल स्क्रू को, तो उससे क्या होगा कि ये जो बॉल हैं ये काइनेटिक एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेती हैं या स्टोर कर लेती हैं। जो काइनेटिक एनर्जी है उसको ये स्टोर कर लेंगी, जिससे ये जो स्क्रू है, वर्टिकल स्क्रू है, इसको रोटेट करने में उस काइनेटिक एनर्जी का प्रयोग किया जाएगा। और इस वर्टिकल स्क्रू के रोटेट होने से ये जो रैम है, इस रैम को एक्सियल मोमेंट मिलेगी। ये जो रैम है ये ऊपर होगा, नीचे होगा। जब हमें वर्किंग को परफॉर्म करना है तो ये जो पंच है ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में आएगा और डाई के ऊपर जो सीट मेटल रखी जाएगी उस सीट मेटल पर ये थ्रस्ट प्रोवाइड करेगा, और जिससे क्या होगा कि जो डाई पर शेप बनी है वो उस सीट मेटल के ऊपर शेप बन जाएगी। डाई बेसिकली होता क्या है, डाई पर वही शेप बनी होती है जो कंपोनेंट हमें चाहिए उसकी शेप बनी होती है, जैसा कास्टिंग में मोल्ड होता है उसी प्रकार से। तो जब यहाँ पर हमारा जो पहला स्ट्रोक कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद ये जो पंच है इस ये ऊपर उठ जाएगा और फिर हम नेक्स्ट पार्ट को, नेक्स्ट सीट मेटल को के पोर्शन को आगे लेके आएँगे, फिर पंच से डाउनवर्ड डायरेक्शन में फिर से थ्रस्ट प्रोवाइड किया जाएगा। और इस प्रकार हम आवश्यकता के अनुसार जो भी शेप हमें चाहिए वो हम यहाँ पर ले सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि रैम का जो स्ट्रोक होता है, एक्चुअली जो स्ट्रोक है वो होता क्या है कि जब रैम की जो एक्सट्रीम टॉप पोजीशन और रैम की एक्सट्रीम बॉटम पोजीशन, उसके, उसकी जो लेंथ है उसे हम स्ट्रोक कहते हैं और उसको हम एडजस्ट कर सकते हैं इस अरेस्टर और स्टॉप कॉलर की मदद से। तो इसकी मदद से हम आवश्यकता के अनुसार स्ट्रोक लेंथ को एडजस्ट कर सकते हैं। और ये जो fly press सिंगल साइड है, इसका बेसिकली हम जो रफ वर्क है उसको करने में इस्तेमाल करते हैं, जैसे होल पंच करना है या फिर बेंडिंग प्रोवाइड करनी है, तब इसका इस्तेमाल किया जाता है। और ये जो fly press सिंगल साइड है ये मैनुअली ऑपरेटेड है। अगर इसमें सोर्स ऑफ पावर की बात करते हैं तो वो इसमें मैनुअली होता है। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया fly press सिंगल साइड जो हैंड ऑपरेटेड प्रेस है, इसमें क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं, कहाँ इसका इस्तेमाल किया जाता है, क्यों इसका इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। तो जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।
पापा तेरी वीडियो।